हाई आज हम बना रहे हैे वेट लॉज ड्रिंक या फिर आंटि एजिंग भी बोल सकते हुआ फिर बोल सबस्की बोल ने कि स्किन को कैसे ग्लो करती है वह ड्रिंक वह बना रहे हैं पिंग टी, पिंग टी के लिए हमको चाहिए पुमोगरनेट एक बोल भर के, मतलब दाडम हमको एक बावल भर के चाहिए और उसको हमें मिक्षर में ग्राइंड कर देना है और उसका अच्छा सा जूस निकालना है एक बाव जूस निकल जाए उसके बाद आपको इसे अच्छे से चाहना है अब देख सकते हैं प्रॉपर पेस जासा बन चुका है तब आपको उसको चाहन लेना है तो हमने एक चन्नी लिया है चन्नी में हम इस जूस को आड़ कर दे रहे हैं और इसे प्रॉपरली मिकाल रहे हैं मालब इसके सारे सीद्स अलग कर रहे हैं और जो ड्रिंक है मालब जो जूस है उसका वो अलग कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि कितना सीद्स निकला है और कितना जूस निकला है चीक है यह जूस इतना ठेक रहता है अब हमेंसे गास पिलेना है और हमें इस पर आड़ करना है एक ग्लास पानी मतलब 200 ml पानी हमें इसमें आड़ कर देना है और इससे अच्छे से बॉयल करना है बॉयल तब तक करना है जब तक एक प्रॉपर सा स्मेल निया जाता है अब देख सकते हो कि अब हम इसमें आड़ कर ड्राइड रोस पेस्ट्रिल्स इसलिए आड़ कर रहा है क्योंकि इसका एक टेस्ट भी एनाच्ट भी एनाच्स होती है आप इसे कंटेनिव स्टर करते जाए करते जाए जब तक इसमें प्रॉपर बॉइल ली आना बॉइल आने के बाद नहीं जो उपर का जो टेक्शर रहता और इसे निकाल दीजे साइट पे अब सर्फ करने के लिए हमें पुमुगरिन इच्छे ये मलब दारम चाहिए और फिर हम इसमें आड़ कर दे कि हमने चो टी बनाई है वो ये टी गरम ही सर्फ करें गरम सर्फ करोगे तो इसको पीने का एक अलगी मज़ा है ठंडा सर्फ कर कर सकते हो हनी नहीं खाते हो तो मेपल सरफ भी आड़ कर सकते हो या फिर आप शुगर आड़ कर सकते हो बड़ अगर अगर आप वेट लॉस करें तो प्लीज शुगर स्किप्ट करें थैंक ये फो वाचिंग